अगर आपके पास Android phone में टेलीग्राम की नोटिफिकेशन शो नहीं हो रही है वो ठीक से वर्क नहीं कर रही है तो आप उसकी प्रॉब्लम को इजिली सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तो बहुत सिंपल है आप इस स्टप को फालू कीजिए सबसे पहले दोस्तो आपको जो है Android phone की स सेटिंग में जाना है फिर आपको स्कॉरल करना है आप यहां पर एपस के उपर किलिक कीजिए मैनेज आपस के उपर आप क्लिक करना है और यहां पर आपको सर्च बार में टाइप करना है टेलीग्राम इस तरीके से आपको यहां पर सर्च करने बार टेलीग्राम को उपन कर कर देना है फिर आपको यहां पर क्लिक कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको जो है आप परमिशन में आना है फिर आपको यहां पर सारे परमिशन को अलाओ कर देना है तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं आपको इस तरीके से यहां पर सारे परमिशन को अलाओ कर देन एक बाद यहां पर आपको चेक करना है आपके पास notification turn on है या नहीं अगर यह turn off है तो आप उसको turn on कीजिए और यहां पर internal notification में वे आप जो ही यहां पर एक बार चेक कीजिए यह notification turn on है या नहीं उसके बाद आपको back आना है फिर दोस्तों आपको जो है play store में जाना है उसके ब update कीजिए आपके पास telegram app up to date होना चाहिए उसके बाद आपको फिर Android phone की setting में जाना है उसके बाद आपको यहां पर स्कॉरल करना है फिर आप यहां पर देख सकते हैं sound and vibration आप इस पर किलिक कीजिए आपको स्कॉरल करना है और यहां पर आप आप देख सकते हैं do not disturb mode है यहां पर यह turn off होना चाहिए अगर आपके पास यह turn on है तो आपके पास notification शो नहीं होगी उसके बाद आप फोन को एक बार restart कीजिए problem solve हो जाएगी उम्मिद है आपको वीडियो पसंद आ तो please like कर देना और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए